हमारे समाज की जो बहू है वो अन्य समाज से अनुसूचित जाति से आती है। हमने निर्णय लिया है कि उसको दक्षिण से भी उतार करके माली समाज अपनी जो पहचान है उसको बता करके दोनों ही पार्टियों को ये बताएगा कि माली समाज को अगर टिकट नहीं दिया गया तो वो इसके परिणाम दोनों ही पार्टियों को भुगतने पड़ेंगे।
समाज के हित में समाज को आईना दिखाना,
का जिसका सामाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर परिपक्व है, जो सीखा हुआ व्यक्ति है, अगर वो व्यक्ति आता है और पार्टी उसको नकारती है तो हम लोग निर्दलीय ताल ठोकेंगे चुनाव में और पुरजोर विरोध करके दिखा देंगे।
तो मैं दोनों पार्टियों से निवेदन करता हूं कि आप माली माली समाज को नकारा नकारात्मक न समझें और माली समाज अब एक जाजम पे है और एक एक है।
हमारी जिम्मेदारी है समाज और राजनीति में पॉजिटिव बदलाव लाना।
समाज की संख्या बल है, उसके आधार पर हमें प्रतिनिधित्व दोनों पार्टियां देवे।
हाँ, समाज के हर जिम्मेदार ने रखी अपनी बात, क्यों जरूरी है परिवर्तन।
कांग्रेस पार्टी ने दो बार वैश्य समाज को दिया, एक बार राजपूत समाज को देके आजमाया। भाजपा ने एक सीट यहाँ पे आरक्षित है, वो सीट आरक्षित कर दी सिंधी समाज की। वो उनके बड़े लीडर और वो जाने और जनता इसको माली समाज का हक, माली समाज इस बार उत्तर की सीट, सीट के लिए ताल ठोकिए और टिकट लेगा, टिकट ले लेगा तो समाज निर्णय लेके किसी एक को खड़ा करेगा, वो समाज उसके साथ जुड़ जाएगा।
चुनावी प्रदेश Rajasthan का सियासी मिजाज समझने के लिए, चुनावी प्रदेश Rajasthan का सियासी मिजाज भांपने के लिए दाता न्यूज और एन भारत न्यूज ने संयुक्त रूप से एक कार्यक्रम शुरू किया है, जिसमें बात होगी अजमेर विधानसभा क्षेत्र की और उत्तर और दक्षिण विधानसभा क्षेत्र की, जहां बात होगी सिर्फ समाज की, जहां बात होगी समाज की बात समाज के साथ। हमारा कार्यक्रम समाज की बात समाज के साथ जाजम के अंदर देखिए संयुक्त रूप से दोनों विधानसभा क्षेत्र के समाज के लोगों के साथ।
आज आयोजित कार्यक्रम जाजम में माली समाज के सभी प्रबुद्धजनों का हमारी टीम की ओर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। जाजम एक यह कार्यक्रम है जिसमें हम समाज के प्रबुद्धजनों को एक मंच पर, एक जाजम पर लाकर आपके समाज की बात शासन, प्रशासन और सत्ता पक्ष तक पहुंचाने की बात कर रहे हैं। सबसे पहला सवाल मेरा आपका, आपके माध्यम से, मेरे माध्यम से, चैनल के माध्यम से मैं आपके समाज से करना चाहूंगा। दक्षिण विधानसभा क्षेत्र की आरक्षित सीट को खत्म करने की बात आपके समाज के माध्यम से सर्व समाज के द्वारा उठाई गई, उसका अभी वर्तमान समय तक क्या निष्कर्ष रहा और आपका समाज जो सर्व समाज की बात कर रहा था, किस उद्देश्य तक, किस मकसद तक आप लोग पहुंचे हैं?
आरक्षित सीट को लेकर जो माली समाज द्वारा कलेक्टर महोदय को जो ज्ञापन दिया गया था, उसमें क्योंकि ज्ञापन ऐसे समय में गया था कि चुनाव आने वाले हैं और 20 साल के लिए परिसीमन किया गया था, तो 20 साल में 5 साल अभी और बाकी है। तो जो कानूनविदों से हमने जो सलाह ली उसमें हमने ये पाया कि इस बार ये आरक्षण खत्म होना संभव नहीं है और अगले बार जो परिसीमन होगा उसमें विचार किया जाएगा इसमें, और उसमें समाज पूरे संघर्ष के साथ लगेगा कि ये आरक्षण खत्म हो या एक सीट और अजमेर में बढ़ाई जाए, ऐसा माली समाज का निर्णय है।
माली समाज नहीं, अदर समाज ने भी हमें फ़ोन करके धन्यवाद दिया कि आपने ये कुछ बात उठाई है। ये 20 साल पहले थी, दोबारा जो आरक्षित करी उसके बाद अब तीसरी बार आरक्षित ना हुए, इसलिए माली समाज ने बात उठाई है।
माली समाज का अजमेर शहर में बाहुल्य होने के बाद भी अभी तक किसी राजनीतिक पार्टी विधायक का प्रतिनिधित्व नहीं है, इस बारे में आपकी क्या राय है?
आप निश्चित रूप से जो आपने बात कही है कि माली समाज का बहुल्य होने के बावजूद भी दोनों ही पार्टियां माली समाज को दरकिनार करती है और दोनों पार्टियों के हिसाब से अगर माली समाज का प्रतिनिधित्व हमेशा जो रहा है, झुकाव जो रहा है ज़्यादातर वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ ही रहा है। किंतु इस बार माली समाज ने निर्णय लिया है कि हम किसी पार्टी विशेष के साथ खड़े नहीं रहेंगे और माली समाज अपना एक अलग प्रतिनिधित्व खड़ा करेगा अगर दोनों ही पार्टियों ने दरकिनार किया तो, चाहे उत्तर हो चाहे पश्चिम हो, दक्षिण की सीट भले ही आरक्षित हो, किंतु हमारे समाज की जो बहू है वो अन्य समाज से, अनुसूचित जाति से आती है। हमने निर्णय लिया है कि उसको दक्षिण से भी उतार करके माली समाज अपनी जो पहचान है उसको बता करके दोनों ही पार्टियों को ये बताएगा कि माली समाज को अगर टिकट नहीं दिया गया तो वो इसके परिणाम दोनों ही पार्टियों को भुगतने पड़ेंगे।
आप में से बैठे हुए भाई साहब की बात से कितने लोग इस बात से सहमत हैं कि यदि इस प्रकार की सोच लेकर आप इस जाजम के माध्यम से चुनावी मैदान में उतरते हैं तो कितना समर्थन आपके समाज के घटकों के द्वारा रहेगा?
अभी अभी पिछले महीने ही माली समाज द्वारा, माली सैनिक संस्थान के द्वारा एक आठों विधानसभाओं को प्रतिनिधियों को बुला करके ये निर्णय लिया गया और आने वाले चुनावों को देखते हुए अगले महीने ही अक्टूबर के अंदर हम लोग एक विशाल आम सभा का आयोजन करने जा रहे हैं, जिसमें वचनबद्ध होकर माली समाज एकजुट होकर अगर पार्टियां हमें प्रतिनिधित्व देती है तो निश्चित रूप से जो भी पार्टी, चाहे वह कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, माली समाज उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चुनाव में डटा रहेगा। और हमारा आठों विधानसभाओं में दो विधानसभाओं में कम से कम मांग रहेगी कि माली समाज को टिकट दिया जाए। अगर फिर से माली समाज को दरकिनार किया गया तो माली समाज इस बार अपने जहां भी माली बहुल्य क्षेत्र है, जहां जीत की संभावना है, वहां अपना निर्दलीय उम्मीदवार उतार करके माली समाज दोनों ही पार्टियों को सबक सिखाएगा।
माली समाज, आपकी जानकारी में बता दूं कि आज अजमेर दक्षिण विधानसभा क्षेत्र के अंदर कम से कम पैंतीस हजार के लगभग माली समाज के वोटर हैं और उत्तर में पच्चीस हजार के लगभग माली समाज के वोटर हैं। तो पूरे अजमेर के अंदर करीब साठ पैंसठ हज़ार लगभग माली समाज के वोटर हैं। लेकिन कुछ तो कमियां हमारे पार्टियों की भी रही है कि पार्टियों ने माली समाज को ऊपर आने नहीं दिया उनको। माली दोनों पार्टी ये चाहती है कि ये कांग्रेस के या बीजेपी के, और ये हाईकमान पर जाते हैं और हमारे खिलाफ ये बयानबाजी करते हैं। जबकि हम जनप्रतिनिधियों को बता दूं, और मैं कोई भी सरकार बनो, चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, उनको भी बताना चाहता हूं कि माली समाज अब एक जाजम पे है, एक जाजम पे रहेगा और आगे भी एक जाजम पे बैठेगा। आए जब ये जो थी प्रतिनिधि और जो भी है ना माली समाज के लिए गलत अफवाह फैलाते हैं, वो सरासर गलत है। और अब माली समाज एक हो चुका है, आगे भी एक रहेगा। अगर दोनों विधानसभा में एक विधानसभा सीट दे देवे तो माली समाज पूरा जनप्रतिनिधि का उसका सहयोग करेगा। और आपको एक चीज और बता देता हूँ, अजमेर जिले में अजमेर जिले में आठ विधानसभा क्षेत्र है, नहीं तो आज तक माली समाज का आठ विधानसभा क्षेत्र में दिया नहीं, अजमेर संभाग के अंदर भी कभी माली समाज को प्रतिनिधित्व नहीं दिया। जबकि माली समाज का बहुमूल्य क्षेत्र अजमेर के अंदर है, उसके बाद शहर अध्यक्ष भी नहीं बनाया गया। तो मैं दोनों पार्टियों से निवेदन करता हूं कि आप माली माली समाज को नकारा नकारात्मक न समझें और माली समाज अब एक जाजम पे है और एक एक है, आगे भी और अब भी है।
हमारे साथ में माली समाज से संतोष जी मौर्य हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ चुकी है। आपका भी संतोष जी बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन।
आप में से कई लोग राजनीतिक पार्टियों से जुड़े हुए हैं, वो लीडिंग पॉलिटिकल पार्टीज हो, अभी तक नेतृत्व आपके समाज को दोनों ही लीडिंग पार्टीज ने नहीं दिया है। निकट भविष्य में विधानसभा चुनाव होने हैं। अभी के समय में आपके समाज जब एक जाजम में आने की बात करता है, दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज आपको प्रतिनिधित्व नहीं देती है, तो आपके समाज की क्या रूपरेखा, रणनीति और आगे का रुख रहेगा?
देखिए, अजमेर शहर में जिस तरह से दक्षिण और उत्तर विधानसभा में लंबे समय से चाहे सरकार कोई भी रहे, बीजेपी के विधायक रहे हैं, पूरे संभाग में देख लीजिए, लोकसभा चुनावों में देख लीजिए, मैं देख रहा हूँ कि नगर निगम चुनावों से लेकर मैंने भी अभी चुनाव लड़ाई है, तो कि माली समाज ने उस टाइम भी संगठित होकर अगले चुनावों में भी जो धर्मेंद्र जी गहलोत मेयर रहे थे, उस समय में भी इनने पूरी कोशिश की कि हम कोशिश करें कम से कम हमारे 10 से 15 पार्षद नगर निगम में लाएं माली समाज के। उसमें 9 पार्षदों को लाने में सभी लोग सफल हुए और उन्हें काम भी किया। और इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहूँगा माली समाज को कि आप सभी लोग, हम सभी लोग मिलकर एक जगह काम कर पाए। अब परिवर्तन आया है, समाज चाहता है कि समाज को अपना जो अधिकार है उसको दिया नहीं जाए तो छीन लिया जाए सरकार से। सरकार चाहे कोई भी आए, आ, समाज और समुदाय और जितने भी हम लोग संगठित जो भी काम कर रहे हैं, अगर हम अजमेर शहर में अजमेर शहर के अच्छे के लिए काम करेंगे तो कोशिश रहकर हम लोग दोनों पार्टियों को अपने पास ला सकते हैं। अगर पार्टियां हमारी मांगे नहीं मानती है तो हम लोग इतने संगठित हैं। और कुछ समय पहले माली समाज ने एक अच्छी मीटिंग की है जो कि पूरे लोकसभा जितने भी माली समाज के जनप्रतिनिधि हैं और जो अपना अच्छा वर्चस्व रखते हैं, चाहे वो सक्रिय रहे हैं किसी भी क्षेत्र में, चाहे बिजनेसमैन हो, उनको आमंत्रित किया गया, एक अच्छी मीटिंग की गई कि हम लोकसभा चार आठों मतलब अजमेर लोकसभा के हिसाब से आठों जगह से बुलाकर, और अजमेर शहर में भी हमने कोशिश की है कि उत्तर विधानसभा और दक्षिण विधानसभा में हम किस तरह से हमारे समाज को आगे ला सकते हैं। रही बात, जैसा कि अभी आप लोगों ने पूछा और हमारे समाज के जितने भी वरिष्ठ जन हैं उन्होंने बताया कि अजमेर शहर में माली इतने होने के बावजूद भी करीबन पैंतीस हज़ार दक्षिण में मानिए आप, पच्चीस हज़ार वोटर उत्तर विधानसभा में, उसके बावजूद भी शहर अध्यक्ष, एडीए चेयरमैन ले लीजिए आप, या किसी भी बोर्ड के अंदर अगर कोई नॉमिनेट किया जाता है अध्यक्ष, उसको नहीं मिला। कमजोरी हम लोगों में रही थी, मगर इस कमजोरी को हम लोगों ने दूर कर दिया है, हम संगठित हो गए हैं। और इन चुनावों में हम लोग अगर पार्टी हम लोगों को में से टिकट नहीं देती है समाज में से, जो बंदा दम रखता है चुनाव रखने का, जिसका सामाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर परिपक्व है, जो सीखा हुआ व्यक्ति है, अगर वो व्यक्ति आता है और पार्टी उसको नकारती है तो हम लोग निर्दलीय ताल ठोकेंगे चुनाव में और पुरजोर विरोध करके दिखा देंगे।
निक्की तुनवाल जी, नरेंद्र तुनवाल जी ने अपना पक्ष रखा कि निर्दलीय ताल भी आपके समाज का यदि टिकट नहीं मिलता है तो निर्दलीय ताल भी आपका समाज ठोकेगा, तो आप लोगों का कितना समर्थन उसके अंदर रहेगा सभी का?
मैं इस बारे में ये कहना चाहूँगा कि अभी राज्य राज्य स्तर पर भी एक माली महासंगम हुआ था, उसमें भी करीब तीन लाख लोग पहली बार इतनी संख्या में एक जगह जयपुर में जुटे थे। तो इस बार ये बात नहीं है कि माली एकजुट नहीं है, माली राजनीतिक क्षेत्र में भी अपनी भागीदारी पूर्ण रूप से निभाना चाह रहा है और वो अपना प्रतिनिधित्व अगर नहीं मिलने पर उसका पुरजोर मतलब हमारे समाज में इसका विरोध भी है और पूर्ण रूप से हम इस बात पे नाराज हैं कि कोई भी पार्टी हमें बहुत हल्के में ले रही है, दोनों पार्टियां हमें हल्के में ले रही है। तो इस बार मा, माली समाज भी एक संगठित होकर इस बारे में पुरजोर कोशिश करेगा कि टिकट दोनों पक, दोनों पार्टियों से हमें दिया जाए और अच्छी संख्या में हमारी हमारी जो समाज की संख्या बल है उसके आधार पर हमें प्रतिनिधित्व दोनों पार्टियां देवें। अन्यथा अब माली एकजुट होकर अपना निर्दलीय उम्मीदवार भी लड़ेगा और समाज बिल्कुल एकजुट है इस मामले में। इसको अलग अलग नहीं समझे, पार्टी में बटा हुआ नहीं है। अब पहले अपना प्रतिनिधित्व चाहता है समाज।
यानी आपने खुल के निर्णय ले लिया है और इस बार विचार जाजम पे बैठ के समाज ने किया है कि दोनों ही लीडिंग पॉलिटिकल पार्टीज यदि आपको नेतृत्व नहीं देती है तो आप पार्टी का दामन छोड़कर, पार्टी की महत्वाकांक्षी पदों को छोड़कर आप चुनावी मैदान में उतरेंगे और अपना निर्दलीय प्रत्याशी जो है उसका चयन करके लेके आएंगे।
जी बिल्कुल सही बात है। मैं बताना चाहूँगा आप चैनल के माध्यम से कि Rajasthan की करीब 170 विधानसभा में माली दस हज़ार से लेकर के करीब अस्सी हज़ार वोटर तक अपना प्रभाव रखते हैं और इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि इस बार पिछले कुछ महीनों पहले माली महासंगम के अंदर सभा में सभी माली समाज के लोगों ने एक क्षेत्र अपनी निर्णय किया है कि इन एक सौ सत्तर विधानसभाओं से जो भी माली बाहुल्य क्षेत्र हैं वह हमें अगर कहीं भी टिकट नहीं मिलता है तो निश्चित रूप से जो युवा दावेदार हैं, जो अपनी प्रतिष्ठा रखते हैं, वो चुनाव लड़ेंगे। और इस बार आप खुद आईना देखेंगे दोनों पार्टियां कि इस बार कितने माली दावेदार जीत के आते हैं, चाहे वो किसी पार्टी से हो चाहे निर्दलीय हो।
इस बार अजमेर में अभी कांग्रेस पार्टी से नामांकन लिए गए हैं पार्टी के द्वारा। आप देखेंगे कि माली समाज के चार व्यक्तियों ने नामांकन दाखिल किया, यानी माली समाज के अंदर पूर्ण रूप से जोश है कि इस बार ज़रूर हमें टिकट मिले और चार में से भी हम एक बंदे को जो भी हमारे समाज निर्णय लेगा उसको सेलेक्ट करके आगे उसका नाम हमारे समाज के द्वारा भी भेजा जाएगा और उसको पूर्ण जो पूर्ण रूप से जीत दर्ज करा करके माली समाज का नाम ऊंचा किया जाएगा। आपको बता दूं कि दोनों ही उत्तर विधानसभा और दक्षिण विधानसभा में माली वोट ही सार्थक निर्णय करता आया है, क्योंकि अगर दक्षिण के अंदर हम देखें तो हमारे लगभग पैंतीस हज़ार वोट माली समाज के हैं। और अभी विज्ञप्ति निकली थी अखबार के माध्यम से पता पड़ा कि दक्षिण के अंदर माली समाज को नगण्य बताया गया है, उनकी संख्या बिल्कुल जीरो बताई गई है। तो दक्षिण में बीजेपी जीतती आई है, तो उस बार हम पूर्ण रूप से ये बता देंगे कि दक्षिण का जो माली है वो हमारा दक्षिण क्षेत्र का माली है। चुनाव भले ही नहीं लड़े, लेकिन हमने अपना एक प्रतिनिधि तैयार किया है, उसको खड़ा करके माली की संख्या का एहसास भी कराएंगे इस बार।
दक्षिण विधानसभा क्षेत्र की बात करें, वो आरक्षण की श्रेणी में आती है, आरक्षित सीट है। क्या आप लोगों को नहीं लगता उत्तर विधानसभा सीट की जो क्षेत्र की जो सीट है वो भी एक समाज विशेष के लिए पिछले 20-25 सालों से आरक्षित होकर रह गई है? वहां पे भी सिर्फ एक जाति विशेष के व्यक्ति को एक पॉलिटिकल पार्टी, 2008 की और 2018 की हम बात करें तो 2008 में कांग्रेस पार्टी ने निर्णय बदला और डॉक्टर श्री गोपाल बाहेती को अपना प्रतिनिधि नियुक्त किया। 2018 में कांग्रेस पार्टी ने मौका दिया, मगर अभी तक भारतीय जनता पार्टी ने मौका नहीं दिया और 20 से 25 सालों से एक ही जाति विशेष के ऊपर वो दाव खेलते आ रहे हैं। उस पर आपका क्या विचार है?
इस पे हमारा विचार देखो सर, कांग्रेस पार्टी ने दो बार वैश्य समाज को दिया, एक बार राजपूत समाज को देके आजमाया। भाजपा ने एक सीट यहाँ पे आरक्षित है, वो सीट आरक्षित कर दी सिंधी समाज की, वो उनके बड़े लीडर और वो जाने और जनता इसको। माली समाज का हक, माली समाज इस बार उत्तर की सीट, सीट के लिए ताल ठोकिए और टिकट लेगा, टिकट ले लेगा तो समाज निर्णय लेके किसी एक को खड़ा करेगा, वो समाज उसके साथ जुड़ जाएगा। मेरा आपसे निवेदन है कि दक्षिण की सीट 40 साल से चली आ रही है, बीस, बीस, बीस पच्चीस साल से आरक्षित सीट चली आ रही है सिंधी समाज की। कांग्रेस ने जरूर बदला है, पर इस बार माली सैनी समाज को न तो बीजेपी ने दिया न कांग्रेस को, कांग्रेस ने दिया। और हम इस बार उस सीट पे चुनाव जरूर लड़ेंगे और हमारे समाज के लोगों के कहना है कि इस बार हम लोग पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि कभी ज़िंदगी में न तो हमारे भाई ने बताया, निक्की भाई ने, कि एडीए चेयरमैन नहीं बनाया, कभी जिला अध्यक्ष तक नहीं बनाया। और ये 29 विधानसभा क्षेत्र है माली सैनी समाज को इन्होंने दरकिनार कर रखा दोनों पार्टी ने। इस वक्त हम बहुत अच्छे तरीके से इस चुनाव की तैयारी पूरे अजमेर संभाग की करने की तैयारी कर रहे हैं।
क्या आप वो नाम बताएंगे जिसका जिक्र आपने दक्षिण से किया?
देखो, अभी हमारे समाज डिसाइड करा अजमेर दक्षिण के लिए क्या क्या अभी हमारे नाम की हम कर रहे हैं। अगर सही कैंडिडेट हमको मिल रहा है तो हम उसको दक्षिण के अंदर, क्यों आज समाज के अंदर अदर कास्ट के अंदर की बहुत बहन बेटियाँ आई हुई है, इधर उधर गई हुई है, तो हम डिसाइड कर रहे हैं हमारे हमारे समाज का कैंडिडेट दक्षिण में तो उतारेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है कि उत्तर में मांग कर रहे हैं हम, हम दक्षिण की मांग भी कर रहे हैं।
और है हमारे समाज में है ऐसी बहू है जो टिकट चुनाव लड़ने लायक है। और मैं आपको बता दूं, ये प्रशासन जो मीडिया के द्वारा बताया गया है कि माली समाज सिर्फ दक्षिण में बारह हज़ार है, आपको अगर जानकारी नहीं हो तो मैं आपको बता दूं कि आज रेवेन्यू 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 बोर्ड में ये बोला जाता है कि अजमेर थोक मालियान और थोक तेलियान। अब थोक मालियान का मतलब आधा अजमेर तो हमारा माली समाज का ही है और इस माली समाज को गुमराह किया गया। हाईकमान के साथ गलत संदेश पहुंचाते हैं ये लोग, यहाँ के जनप्रतिनिधि, लोकल जनप्रतिनिधि। जब हाईकमान की जानकारी भी ये नहीं है, जबकि माली समाज आज कब कर करीब साठ पैंसठ हजार मतदाता माली समाज अजमेर के अंदर है और एक एमएलए का दावेदार बनने की गारंटी लेता है। ये भूल जाए अब दोनों पार्टियां कि माली समाज को दरकिनार किया, लेकिन अब आइंदा ध्यान रखें माली समाज दरकिनार नहीं किया। अब जो हमारे भाइयों ने कहा था कि अगर टिकट नहीं दिया तो ये हमारा मकसद पूरा है कि हम निर्दलीय कैंडिडेट खड़ा करेंगे माली समाज का।
मतलब ये चीज निश्चित है कि आगामी विधानसभा चुनाव में माली समाज दक्षिण पूर्ण रूप से अपना उम्मीदवार उतारेगा।
बिल्कुल निश्चित, बिल्कुल निश्चित है, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है, हमारे समाज का कैंडिडेट खड़ा करेंगे अगर टिकट नहीं दिया तो।
आप लोग पैनल में बैठे हुए कितने इस बात का समर्थन करते हैं कि निर्दलीय दावेदार उतरेगा और वो जीत हासिल करेगा उत्तर विधानसभा क्षेत्र में?
बिल्कुल हासिल करेगा, हमारे समाज में तो दम है, हासिल क्यों नहीं करेगा? और हमारे साथ, हमारे साथ, हमारे साथ, हमारे हमारे समाज के साथ अदर समाज भी साथ आएगा हमारे साथ।
बिल्कुल, यानी पूरा मानस आप जाजम के माध्यम से आप लोग बनाते हैं कि आपका बिल्कुल, यानी उम्मीदवार आपका उतरता है तो वो 100% जीत हासिल करेगा, वो किसी भी विचारधारा, किसी भी पॉलिटिकल विचारधारा का व्यक्ति हो।
देखो जीत, जीत हार जीत तो एक भाग्य का फैसला भी होता है, मेहनत करना हमारा काम है, मेहनत हम करेंगे, तन बंधन से उसका साथ देंगे, पर भाग्य की जीत होती है वो तो। एक वोट से हार जाते हैं, सीपी जोशी एक वोट से हार गए थे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये तो भाग्य की बात है। बाकी मेहनत पूरी करेंगे, तन मन धन सहयोग पूरा करेंगे उसके साथ।
एक इसी में सवाल, आ, माली समाज की जो राजनीतिक धरोहर है अजमेर में है, उनका दोहन राजनीतिक या प्रशासनिक स्तर पर किया जाता है, उसको लेकर के आप लोगों की क्या विचारधारा है?
आपने सवाल अच्छा पूछा, उसके लिए धन्यवाद। स्वर्गीय मूलचंद जी चौहान साहब, जो टेबल टेनिस स्पोर्ट्स के अध्यक्ष और अजमेर में माली समाज की एक नाक जिसने पूरे भारत में अपना परचम फहराया, उस व्यक्ति ने जमीन सरकार की है, वो माली समाज की नहीं है, पर माली समाज के बंदे ने पूरे हिंदुस्तान से पता नहीं कहाँ से उस चंदा इकट्ठा करा, किसी एमएलए एमपी से लाए, किसी भामा से लाए, इतनी बड़ी धरोहर उन्होंने खड़ी करी जो जिसको इंडोर स्टेडियम किया जाता है, जिसको आज भी Rajasthan में तो छोड़ो, इंडिया में, भारत में बहुत मुश्किल मिला इतना बड़ा स्टेडियम। उसको राज्य सरकार, नगर निगम जिस भी करा है, वो मूलचंद अपनी जमीन उन्होंने ली है, कोई तकलीफ नहीं, पर मूलचंद चौहान की मूर्ति हटाने के बाद उनके नाम नहीं है, ऐसा किसी एमपी एमएलए भी ये धरोहर खड़ी नहीं कर सकता। ये मेरी समझ में आज तक ये अजमेर के अंदर जिस व्यक्ति का नाम मूर्ति हटा दी गई, ये बहुत शर्म की बात है। पर मूर्ति सरकार के कहने पे सरकार के हम लोगों ने गए, सारे समाज के लोग विरोध किया, वहाँ गए तो मूर्ति तो लग गई है। हमें कमिश्नर साहब ने और अजमेर मेयर साहब ने कह रखा है कि मूलचंद चौहान स्टेडियम का नाम रखा जाएगा और नीचे नगर निगम अजमेर। अब हमें आश्वासन दे रखा है, कब तक आश्वासन नहीं देंगे तो हम पुनः उग्र आंदोलन करेंगे और उस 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 व्यक्ति की हम शान माली समाज की शान है वो। हम लोग वहाँ पे पूरा आंदोलन करके वो मूर्ति और नाम मूलचंद चौहान का करवाएँगे, चाहे कोई सी सरकार आए।
आपने पूरा मानस बनाया है कि विधानसभा चुनाव के अंदर आप अपना दावेदार, आपका प्रत्याशी जो है वो चुनावी मैदान में उतरेंगे, उसको लेकर के कोई विजन है? क्योंकि अजमेर स्मार्ट सिटी का दर्जा प्राप्त है, विकास के नाम पर हम अजमेर की बात करें तो किसी से छुपा नहीं है कि अजमेर का कितना विकास हुआ है। तो आपका ऐसा कोई विजन सेट है, आपकी कोई विचारधारा है जो आप बताना चाहेंगे?
देखो, माली समाज से जो कैंडिडेट खड़ा करा जाएगा, चाहे कांग्रेस दे चाहे बीजेपी, विजन तो यही होगा, आम जन की सेवा करे। पहली बात, जो जनता से चुन के चुना जाता है वो जनता की सेवा करे, ना कि किसी और अपने परिवार की, ना किसी और की करे, जनता की सेवा के लिए खड़ा होए। आज मैं आपको बता देता हूँ, आज ये बीसलपुर का पानी हमारा कांग्रेस की देन पे हुआ था, परंतु हमारे कुछ नेता इस पानी को रोकने में असफल रहे और छोटे-छोटे जिलों में पानी जाने लग गया। आज हम प्यासे हो रहे हैं। इसके कारण होता है इसकी राजनीतिक व्यवस्था की हम अजमेर वाले भुगत रहे हैं। हम होंगे तो उसको भुगतने नहीं देंगे।
विजन की बात एक बार सब जो आप सोचते हैं कि कैसा हमारा भविष्य में अजमेर होना चाहिए, आप एक युवा नेतृत्व हैं, युवा चेहरा हैं हनीश, आप क्या सोचते हैं कि भविष्य का अजमेर, यदि आपके समाज से कोई प्रत्याशी आता है तो उसकी नज़र में भविष्य का अजमेर कैसा होगा?
देखिए, हम अपन अजमेर दक्षिण की जो बात करते हैं, यहाँ पे कम से कम पाँच रेलवे ओवरब्रिज ऐसे हैं जो पिछले पाँच साल से काम ठप पड़ा है। उसकी हालत आप देख ही रहे हैं, जो कि जनता को सामना करना पड़ता है कि ट्रैफिक का और सड़कों के बेहाल है। बरसात आती है, नदियाँ नदियाँ नालों में सड़कें तब्दील हो जाती हैं, लोगों को आने जाने में कई परेशानी होती है। अभी कुछ दिन पहले जब बारिश आई थी, एक स्टूडेंट की मौत हुई थी, अनीता बघेल जी जो हमारी विधायक हैं, इनके घर के पास में। तो इस तरह के कारणों से अजमेर की जनता त्रस्त हो चुकी है दोनों विधायकों से। तो अजमेर की जनता परिवर्तन भी चाहती है। तो हम चाहते हैं कि माली समाज में से एक अच्छे आदमी को, जो कि सामाजिक और राजनीतिक दृष्टि से संपन्न हो, उसको टिकट दिया जाए, चाहे कोई सी पार्टी हो। हम तन मन धन से साथ में लगेंगे, क्योंकि हमारी तादाद जो कि उत्तर दक्षिण दोनों में है, लगभग पचास हजार से ज़्यादा तादाद है वोटरों की। तो ये जो विजन लेके वो मैदान में उतरेगा और निश्चित रूप से जीत हासिल करेगा।
बिल्कुल, इस पे निक्की जी आपकी क्या राय है?
देखिए, मैं बताना चाहूँगा, केंद्र सरकार राज्य सरकार दोनों मिलकर अजमेर नगर निकाय जितने नगर निगम है, एडीए है, अजमेर शहर को जितना स्मार्ट सिटी में फंड मिला, मैं सबसे पहले पानी की जो नालों की बात करते हैं, चाहे सीवरेज पे बात कर लेते हैं, इन सभी को छोड़कर हम पीने के पानी पे बात कर लेते हैं, क्योंकि मैं एक जनप्रतिनिधि हूँ, फेस करता हूँ इस चीज़ को। कई फ़ोन मेरे पास आते हैं, पानी कब आएगा। तो हमने बड़े से बड़े प्रदर्शन करें, अनोखे प्रदर्शन करें। डिपार्टमेंट खुद शर्मिंदा है, मगर ऐसे अधिकारियों को शहर में लगा रखा है, लगाने वाले हमारे लोग बड़े नेता ही हैं। ठीक है, हम कोशिश करें। मैं चाहता हूं कि जो संगठित हैं सभी लोग, पब्लिक में बड़ी ताकत है, पब्लिक चाहे जो कर सकती है। अब ज़माना बदल चुका है, शहर जाग चुका है और पूरे Rajasthan में एक अलग हवा है। ठीक है, और ये विधानसभा चुनाव क्या रुख देते हैं, क्या नतीजे देते हैं, ये तो जनता खुद ही तय करेगी। क्योंकि अजमेर शहर की मैं बात करता हूँ, जैसे अजमेर को आना सागर मिला, अभी आना सागर इस तरह का हो गया कि आपको परेशानी में आपके सबके सामने है, पूरा शहर जानता है और पूरा राज्य जानता है। उसके बाद में जितने नाले हैं शहर के अंदर देखिएगा तो परेशानियों पर परेशानियां आई जा रही हैं। लोग परेशान हैं कि हमारी समस्याओं का समाधान करेगा कौन। आपने जिस तरह से आपने चैनल के माध्यम से ये जाजम प्रोग्राम किया, उसके लिए धन्यवाद देना चाहूँगा पूरी टीम का मैं, क्योंकि अजमेर में मैं जानता हूँ कि जितने वोटर्स हैं अभी कोविड में हमने कई अपनों को खोया, उसके बाद में कुछ नए वोटर्स बने, तो बड़ा समीकरण चेंज हुआ। मैं एक वार्ड पे मैं मानता हूँ कि कुछ दिन पहले हम लोगों ने कैंप लगाया था, तो साढ़े तीन सौ चार सौ लोग जुड़े हैं, तो एक विधानसभा के अंदर कम से कम चालीस अड़तीस वार्ड हैं, तो बहुत सारे नाम जुड़े हैं। तो जितना यूथ जुड़ा है ना, वो परिवर्तन तो क्या मैं बोल रहा हूँ, आजकल सोशल मीडिया के माध्यम से कौन सा काम कौन कर रहा है हर चीज़ का पता है, और गवर्नमेंट से कंप्लेन करने के बाद में कौन से काम कब हो जाते हैं और कौन से काम अटक रहे हैं, तो पब्लिक अब इन चुनावों में वो रिजल्ट ज़रूर दिखाएगी कि अजमेर स्मार्ट सिटी में मैं नहीं समझता कि इतना अजमेर को खास कुछ मिला। और हमारे समाज से मैं चाहता हूँ कि अगर किसी को प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलता है तो उस पूरे समाज से यही आग्रह रहेगी कि ऐसी तरह का एक प्रोग्राम करके जाजम में डिसाइड करें आप लोग, और जितने भी बड़े सीनियर सिटीजन्स हैं और जितने भी हमारे समाज के वरिष्ठ जन हैं, ये तय करें कि वो मंथन चमकता हुआ मेहनत करने वाला चेहरा लेकर आए, चाहे कोई भी रहे, महिला रहे या पुरुष रहे, वो शहर के लिए कुछ कर पाए।
संतोष जी, आप डायरेक्ट पब्लिक डीलिंग में रहती हैं, आप भी प्रतिनिधित्व करती हैं, आपको क्या लगता है परिवर्तन होना चाहिए या नहीं?
हाँ, मैं ये मानना चाहूँगी कि जहाँ सीटें आरक्षित है वहाँ तो अभी परिवर्तन तो सीट का तो परिवर्तन नहीं हो सकता, आरक्षित तो
की बात नहीं कर रहे हैं, सवाल सीधा सा है।
हम्म,
उत्तर विधानसभा क्षेत्र की बात करते हैं, ये तो दक्षिण की सीट है, पांच साल बाद भी चर्चा करेंगे, या जैसा अभी मुद्दा सर ने उठाया कि हमारी बेटियां, हमारी बहुएं जो हैं वो वहां से चुनाव उस आरक्षित सीट से लड़ सकती है। उत्तर विधानसभा क्षेत्र भी एक आरक्षित की श्रेणी के अंदर ही आता है, आपका वहां पे क्या विचार है, क्या उस सीट पे परिवर्तन होना चाहिए?
बिल्कुल निश्चित तौर पर थोड़ा परिवर्तन होना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में आज जो मैं भी पहले जनप्रतिनिधि रह चुकी हूँ और अभी भी आज भी मैं फेस कर रही हूँ कि कुछ चीज़ें हैं, अगर हम कोई सी भी पार्टी से अगर टिकट हमारे समाज को मिलता है तो निश्चित तौर पर उसकी जीत निश्चित रहेगी। और अगर हमारा प्रतिनिधि चुन के आते हैं तो मैं ये विज़न रखती हूँ कि हमारे तीन प्रमुख समस्या है अजमेर की। एक पीने के पानी की समस्या हम सबसे पहले सोल्व करवाएंगे। दूसरी जो पूरा अजमेर जो बरसाती पानी के वजह से और नालों की वजह से ये त्रस्त हो रखी है, वो एक समस्या। दूसरी समस्या हम इसका समाधान कराएंगे। और तीसरी प्रमुख समस्या है जिसका विज़न हम लेकर हम चुनाव में उतरेंगे, वह है कि आज जो जेएलएन हॉस्पिटल अजमेर में मुख्य चिकित्सा बना हुआ हॉस्पिटल, लेकिन इतनी मूलभूत जो सुविधा यहाँ मिलनी चाहिए वह मिल नहीं रही है और काफ़ी भयंकर बीमारियाँ होती है, उनको लोगों को छोटी छोटी डायलिसिस कराने के लिए भी लोगों को जयपुर की तरफ जाना पड़ रहा है। मतलब डायलिसिस जैसी चीज़ भी लोग यहाँ अच्छे से नहीं करा पा रहे हैं। तो हम चाहेंगे जैसे जयपुर के अंदर इतने अच्छे अच्छे हॉस्पिटल है, महात्मा गांधी जैसा हॉस्पिटल है जो कि जो गवर्नमेंट की जो योजनाओं के तहत वहाँ निःशुल्क इलाज हो रहा है, ऐसा कोई बहुत बड़ा हॉस्पिटल अजमेर को मिले और वहाँ जो लोग आज छोटी छोटी बीमारियों के लिए वो या तो अजमेर से बाहर अजमेर या जयपुर रुख करता है या Rajasthan से बाहर जा रहा, तो वो लोगों को बाहर जाने की ज़रूरत न पड़े और सेंट्रल गवर्नमेंट की योजनाओं के तहत वह उसी हॉस्पिटल में निःशुल्क इलाज ले। और परिवर्तन हम चाहते हैं कि जो भी अगर नहीं देगी अगर पार्टी किसी को टिकट हमारे प्रतिनिधित्व को, हमारे समाज को, तो निश्चित तौर पर हम निर्दलीय उतारेंगे और तन मन धन से हम उनका साथ देंगे। यही मैं आपसे अपेक्षा करती हूँ कि आपके चुनाव चुनाव चैनल के माध्यम से लोगों तक ये बात पहुँचे।
संतोष जी, मेरा सवाल आपसे रहेगा, आप महिला है, आपको नहीं लगता कि इस बार महिलाओं को भी मौका मिलना चाहिए?
बिल्कुल, मैं चाहूँगी कि महिलाओं को मौका देना चाहिए और यहाँ पर पार्षद के चुनाव में भी महिलाओं को मौका देना चाहिए, यहाँ का मेयर बनना चाहिए, जिला प्रमुख स्तर पर बनना चाहिए, एमएलए तक और सांसद तक भी महिलाओं को आगे लाना चाहिए। जब आज हर क्षेत्र में महिला पुरुषों के कंधे से कंधा मिला के साथ चल रही है तो राजनीति क्षेत्र में उनको क्यों पीछे छोड़ा जा रहे हैं? और जब वह पूरी तरह से सक्षम है, हर क्षेत्र में आगे बराबर कंधे से कंधा मिला के साथ दे रही है, तो महिलाओं को आगे आना चाहिए और महिलाओं को मौका देना चाहिए।
क्या आप लोगों को नहीं लगता है कि अजमेर के विकास की जब बात आती है तो वहां पे अजमेर की जनता ऐसा महसूस करती है कि उनका नेतृत्व जो है वो मजबूत नहीं, मजबूर नेतृत्व है? क्या आप लोगों को ऐसा लगता है?
भैया आपने बिल्कुल सही बात कही कि ये जो नेता लोग हैं नहीं, ये वाकई में मजबूर हैं। आज स्मार्ट सिटी का जितना पैसा आया अजमेर क्या मिला, सिर्फ आना सागर के चारों तरफ पैसा लगा दिया, एक एलिवेटेड रोड बनाया स्मार्ट सिटी में। शायद आपको पता होगा, आपके मीडिया द्वारा ही बताया गया कि एलिवेटेड रोड के अंदर पहली बारिश के अंदर ही पानी नीचे से आ रहा है, गाड़ियों पे पत्थर पड़ने लग गए। ये अजमेर का हाल है। पैसा सरकार का खर्च होता है, सेंटर का पैसा आता है, लेकिन इसको गलत यूज लिया जाता पैसे को। आज नाकामदा गुलाबगढ़ का ब्रिज देखो आप क्या हाल हो रखा है, आज सुभाष नगर रेलवे ओवर ब्रिज देख लो आप क्या हाल हो रखा है, आज डेयरी वाला ब्रिज देख लो आप क्या हाल हो रखा है। ये सब ब्रिज बंद पड़े हैं।
और सबकी नज़र में प्रशासन पूरे जानता है, प्रशासन की नज़र में ये चीज़ है, लेकिन उसको भी बिल्कुल दरकिनार कर देते हैं। बहुत धीमे गति से काम होता है। हम गुजरात जाते हैं धंधे के लिए, गुजरात में देखो आप डेवलपमेंट हुआ है जो जो अगर बीस बन गया तो साल में बनना तो साल में बनता है वो। और Rajasthan के अंदर ये हालत हो रही है कि ये प्रशासन हमारा जो ध्यान नहीं दे रहा है।
एनजीटी का फैसला आया है अभी, आप ही की बात के ऊपर स्मार्ट सिटी की आपने बात की, एनजीटी का अभी फैसला आया है, आना सागर का सीमांकन किया गया, आना सागर की परिधि को घटाया गया। स्मार्ट सिटी के तहत हजारों करोड़ों रुपए वहां पे खर्च हुआ और एनजीटी ने अब उसको गिराने के आदेश दिए। क्या लगता है आपको?
देखिए, आना सागर चौपाटी की जो बात की जाए, यह है आम जनता का पैसा है, आम जनता की गाड़ी कमाई का पैसा है, जो कि इन्होंने पूरी तरह से वेस्ट कर दिया है। आप सेवन वंडर की जो बात करें, इसमें करोड़ों रुपए पूरे हुए हैं। इतने पैसों में एक आलीशान हॉस्पिटल तैयार हो जाता, जो कि जनता के जनता के लिए काम में आता, जनता के लिए फ्री इलाज होता।
सर, यदि इस बार आपके समाज को टिकट दिया जाता है तो अन्य समाज इससे नाराज होगा, इस पर आपकी क्या राय है?
माली समाज की यही राय है कि आज से लगभग जब से 45 साल मुझे ध्यान है कि एक समाज विशेष को ही उत्तर से विधानसभा का टिकट दिया जा रहा है और हमेशा उसी समाज का कैंडिडेट वहाँ से जीतता आ रहा है। अगर इस बार माली समाज को अगर टिकट दिया गया तो वो समाज नाराजगी नहीं होगा, क्योंकि आज दिन तक माली समाज ने भी उस समाज को वोट दिया है, उस प्रत्याशी को वोट दिया और भारी मतों से जिताया है। तो निश्चित रूप से माली समाज छत्तीस कौम को साथ लेकर चलने वाला समाज है। आने वाले समय में हम आपको दिखाएंगे कि निश्चित रूप से माली समाज के अगर कैंडिडेट को टिकट मिलता है तो निश्चित रूप से छत्तीस रुपये सारी सारी की सारी जातियां इस समाज के साथ लगेगी और इसमें कोई द्वेषता वाली बात नहीं है। आने वाले समय में हम ये समाज करके दिखाएगा आपको, इसका रिजल्ट कुछ ही समय में आपके सामने विधानसभा चुनाव है उसमें आएगा अगर माली समाज को टिकट दिया।
दोनों राजनीतिक पार्टियों में से किसी भी पार्टी द्वारा आपके समाज को टिकट दे दिया जाए तो आप राजनीतिक महत्वाकांक्षा को छोड़कर समाज के व्यक्ति के समर्थन में उतरेंगे?
ये एक बार समाज की जो दो तीन बार बैठक हो चुकी है उसमें निर्णय हो चुका है। आने वाले समय में भी भारी महापंचायत होने वाली है समाज की, उसमें भी यह निर्णय लिया जाएगा कि निश्चित रूप से राजनीतिक महत्वाकांक्षा को छोड़कर समाज के व्यक्ति के साथ लगकर उसको जिताना होगा। ये माली समाज का पहला लक्ष्य होगा।
ये पूरे समाज की राय है और इसी राय के अनुसार जहाँ समाज है वहाँ महेश चौहान है।
यदि नेतृत्व की बात करें हम विधानसभा चुनाव में, तो आप युवा प्रत्याशी को मौका देंगे या समाज का निर्णय हो चुका है, या किस प्रकार का चयन आपके माध्यम से होगा? वो किस प्रकार से सक्रिय हो, वो युवा चेहरा हो, महिला चेहरा हो, या जो समाज संगठन स्तर पे सक्रिय है, या राजनीतिक तौर से किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर सक्रिय है?
कोई भी राजनीतिक पार्टी चाहे महिला को दे टिकट देवे, चाहे युवा को टिकट देवे, पूरा समाज उसके साथ रहेगा। अगर दोनों पार्टी टिकट नहीं देती है और समाज डिसाइड करेगा कि हमको युवा को उतारना है, किसी महिला को उतारना है, जो सक्षम है उम्मीदवार है उसको समाज साथ देगा। और आपको बता दूं अजमेर दक्षिण के अंदर कि अभी आपने पॉइंट पूछा था एक कि आपको हमारे समाज तो खड़े होने प्रत्यक्ष में दूसरे समाज देगा है क्या, तो आज ओबीसी में आती है सब एस टी एस सी में, दक्षिण के अंदर निर्णायक वोट माली समाज ही है। दक्षिण में निर्णायक वोट माली समाज है।
कोई समाज से ज़्यादा तो आज माली समाज का वोटर
अगर निर्णायक वोट माली समाज नहीं होता तो एक भी प्रत्याशी नहीं सकता, मैं गैर माली समाज के भी करता तो निर्णायक वोट है माली समाज तो दक्षिण के अंदर। तो हम ये डिसाइड करें कि हमको युवा का देना है या किसी महिला को देना है। उत्तर में भी यही है। हमने आज के पाँच साल बाद एक मिशन चालू किया था हर मोहल्ले में जाके कि हमारे नगर निगम के अंदर दस दस पार्षद हो। ये मिशन चालू किया था हमने, हमने उसमें कामयाबी हासिल की और दस में से नौ पार्षद हम दोनों पार्टियों में मिला के आज नगर निगम में हमारे नौ पार्षद आज। तो हमारी कामयाबी कभी फेल होगी ही नहीं और आगे भी नहीं होगी, ये भी उम्मीद करते हैं। और धन्यवाद देता हूँ आपको मीडिया वालों को सबको मैं, जो आज हमारे समाज को एक जाजम बिठा के इतनी वार्ता के लिए आपने मौका दिया, उसके लिए मीडिया परिवार को सबको आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
हनी जी, आप खुद एक युवा हैं, इस बारे में आपके क्या विचार है? समाज की पार्टी, दोनों में से कोई सी पार्टी समाज के व्यक्ति को टिकट देती है तो आप समाज उस व्यक्ति के समर्थन में
निश्चित तौर पे चाहे कोई सी भी पार्टी हो, चाहे एक बुजुर्ग आदमी को टिकट दे, चाहे महिला हो, चाहे युवा हो, समाज सब एकजुट होकर उस कैंडिडेट को जिताने में पूरा सहयोग देगा।
इस विषय पे मैं कहना चाहूँगा कि समाज की जो पूर्व में बैठक हुई है उसमें निर्णय लिया गया कि सर्व समाज जिस भी व्यक्ति को तय करेगा उस व्यक्ति के साथ समाज एकजुटता के साथ खड़ा रहेगा। तो इसमें किसी भी प्रकार का कोई संशय नहीं है, कोई पार्टी चाहे कोई भी हो, वो हमारा जीत का आधार रहेगा।
अभी आपने क्वेश्चन पूछा था कि दोनों दलों ने आज तक विधायक का टिकट नहीं दिया, लेकिन मैं ये आपको इस चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने दो बार माली समाज से मेयर का टिकट दिया, जबकि मेयर जनरल सीट थी, उसके बावजूद भी माली समाज को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया और पूरे पाँच साल का कार्यकाल धर्मेंद्र जी गहलोत के नेतृत्व में बहुत ही अच्छा शहर का विकास की गंगा बही, जो एक तारीफ के काबिल है, उसको बुलाई नहीं जा सकती है।
धर्मेंद्र गहलोत जी के चुनाव के बारे में आपने बताया, दो बार उन्होंने मेयर पद के ऊपर प्रतिनिधित्व किया और अपना पूरा कार्यकाल पूर्ण किया दस वर्ष का। मगर उनको जब सामान्य वर्ग की सीट से काट करके उनको जब टिकट दिया गया तो काफी विरोध के स्वर अन्य समाज के लोगों ने तेज किए। जब आप अपना प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतारेंगे तो क्या आपको नहीं लगता कि दूसरे समाज के लोग अपनी आवाज को बुलंद करेंगे?
जब आदमी पद पे होता है और विकास की गंगा बही जाती है तो विरोध धीरे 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 ये राजनीतिक स्टंट होता है, धीरे धीरे अपने आप विरोध कम होता है। और इसी प्रकार अगर अभी भी अगर माली समाज को टिकट देगी तो निश्चित रूप से कोई भी समाज जो भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा होगा या कांग्रेस से जुड़ा होगा वो उसको सहयोग करेगा, क्योंकि ये एक राजनीतिक क्षेत्र की जो वार्ता होती है तो निश्चित रूप से सभी जो लोग अपने जिनको जो वोट, जिनकी जो भावना होती है कि मुझे इसको वोट देना, तो वोट देंगे और ऐसी कोई नाराजगी नहीं होती है। राजनीतिक क्षेत्र में कोई स्थायी नाराजगी नहीं होती है और ये छोटी मोटी नाराजगी चलती रहती है, दूर होती रहती है, आ जाती है, फिर हट जाती है। ऐसी कोई स्थायी नाराजगी राजनीतिक क्षेत्र में नहीं होती है।
जी।
जय हिंद दर्शकों, मैं अभिषेक सिंह आमेरा, मेरे साथी सहयोगी मोंटी राठौड़ के साथ अब वक्त आ गया है आप सभी से विदा लेने का। दर्शकों, समाज से राजनीतिक घटक बनते हैं, ना कि राजनीतिक घटकों से समाज। हमारी पेशकश जाजम में जल्द ही अगले समाज के साथ हम फिर होंगे आपसे रूबरू। जय हिंद, जय भारत।